जो Ram Kripal Yadav Lalu परिवार पर भारी पड़ जाते हैं, क्या उस Ram kripal yadav को ritlal yadav हरा सकते हैं? जो यादव आरजेडी को वोट नहीं देकर Ram kripal yadav को वोट देता है, क्या उस वोट बैंक को अपने पक्ष में ritlal yadav कर पाएंगे? इस वीडियो की शुरुआत इसी सवाल से, चूंकि आज बात हम PatliputraLokSabha क्षेत्र की कर रहे हैं। जरा सा जाति समीकरण को भी समझ लीजिए, चूंकि जब बिहार, यूपी या हिंदी पट्टी राज्यों में चुनावी राजनीति को सेट करने से पहले जाति समीकरण को परखा जाता है, समझा जाता है। इस वीडियो की शुरुआत इसी सवाल से, चूंकि आज हम बात कर रहे हैं PatliputraLokSabha क्षेत्र की, वहां के जाति समीकरण को समझेंगे, लेकिन उससे पहले यह समझ लीजिए कि एक यादव Ram kripal yadav को क्यों वोट करता है। चूंकि Ram kripal yadav तो भाजपा से है, आरजेडी का कोर वोटर, Lalu Yadav का कोर वोटर यादव है, बावजूद भी उस क्षेत्र के जो पूरी यादव वोटर है वो उनको वोट नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण lalu prasad yadav की पार्टी या फिर उनका परिवार जो है वो चुनाव हार जाता है। इसका जवाब जब हम टटोलने की कोशिश की तो पता चला कि यादव यादव को इसलिए वोट नहीं करता है क्योंकि वो यादव यादवों के बीच नहीं होता है। एक यादव भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार Ram kripal yadav को इसलिए वोट कर देता है क्योंकि Ram kripal yadav चौबीसों घंटा सातों दिन उस यादव कहें या फिर उस क्षेत्र कहें लोगों के बीच में होते हैं। जब भी लोगों को ऐसी महसूस होती है कि Ram kripal yadav को यहाँ होना चाहिए, Ram kripal yadav वहाँ पहुँच जाते हैं और यही उनकी सबसे बड़ी जीत है। Ram kripal yadav की इमेज जो है वो क्षेत्र में एक ज़मीनी स्तर की नेता की है। वो हमेशा लोगों के बीच होते हैं, जब भी लोगों को जरूरत पड़ती है वो वहाँ पे पहुंच जाते हैं। बात अगर Lalu परिवार की कर ली जाए, चूंकि मीसा भारती दो बार से चुनाव लड़ रही थी, हार गई। उससे पहले lalu prasad yadav चुनाव हारे। लोगों का मानना है कि अगर हमारे सांसद Lalu परिवार से होते हैं तो उनसे मिलना जुलना बेहद मुश्किल हो जाएगा, यानी कि पूरी तरह से लड़ाई वीवीआईपी वर्सेस जीरो की है। जीरो में हम Ram kripal yadav को रख रहे हैं चूंकि वो जमीनी स्तर के नेता है, और Lalu परिवार जहां वीवीआईपी कहे या उससे ऊपर की कोई शब्द है तो वो भी आप वहां पे रख सकते हैं। अब जरा सा वहां के जाति समीकरण को समझिए। पाँच लाख यादव, तीन लाख भूमिहार, चार लाख कुर्मी। अगर आप जाति समीकरण के ऊपर गौर करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि यादव और कुर्मी गोलबंद हो गया तो फिर आरजेडी और महागठबंधन की जीत पक्की हो जाती है, क्योंकि Lalu Yadav और नीतीश कुमार का गठबंधन है। लेकिन PatliputraLokSabha क्षेत्र में ऐसा देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि Ram kripal yadav भाजपा से होने के बावजूद भी यादव वोट बैंक में अच्छी खासी सेंधमारी करने में सफल हो जाते हैं। और न सिर्फ यादव में बल्कि वहां पे मुसलमानों को भी अच्छी खासी आबादी है, वो भी वोट Ram kripal yadav अपने पाले में कर लेते हैं भाजपा से होने के बावजूद भी। कुशवाहा कह ले, दलित महादलित कह ले, कुर्मी कह ले, हर वोट बैंक में Ram kripal yadav अपना स्थान रखते हैं, क्योंकि हमेशा वो लोगों के बीच होते हैं, लोगों से उनके संबंध काफ़ी अच्छे हैं और यही बड़ी वजह है जो उनके लिए चुनाव जो है वो आसान हो जाता है। अब जरा सा दो हज़ार नौ के चुनावी परिणाम पर गौर करेंगे तो जेडीयू के रंजन यादव थे जिनको दो लाख उनहत्तर हज़ार पाँच सौ अंठावन वोट मिले थे। Lalu prasad yadav RJD से उतरे थे जिनको दो लाख पैंतालीस हज़ार सात सौ बावन वोट मिले थे और lalu prasad yadav तेईस हज़ार पाँच सौ इकतालीस वोटों से चुनाव हार गए थे। वही बात अगर चौदह कर ली जाए तो चौदह में Ram kripal yadav भाजपा के उम्मीदवार हुए, आरजेडी को छोड़कर वो भाजपा में आए थे। और मीसा भारती जो आरजेडी के उम्मीदवार थी, lalu prasad yadav की बेटी, बावजूद भी जो यादव कम्युनिटी है वो एकजुट नहीं रहा। यादवों में रामकृपाल यादव की सेंधमारी हो जाती है और रामकृपाल यादव को तीन लाख तिरासी हज़ार दो सौ बासठ वोट मिलते हैं और मीसा भारती को तीन लाख बयालीस हज़ार नौ सौ चालीस वोट, यानी कि तकरीबन चालीस हज़ार वोट से आरजेडी मीसा भारती जो Lalu Yadav की बेटी थी वो चुनाव हार जाती है। बात अगर दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव कर ली जाए तब नीतीश कुमार NDA में थे। इसका फायदा भी रामकृपाल यादव को हुआ, चूंकि कुर्मी की आबादी अच्छी खासी है। कुर्मी में बेशक रामकृपाल यादव सेंधमारी कर लेते लेकिन हंड्रेड परसेंट वोट उनके पक्ष में नहीं हो सकता है। यह तभी होगा जब नीतीश कुमार उनके पास होंगे। अब जरा सोचिए कि रामकृपाल यादव को पाँच लाख पंचानवे हज़ार संतावन वोट मिले, वहीं मीसा भारती आरजेडी के उम्मीदवार चार लाख सत्तर हज़ार दो सौ छत्तीस वोट मिले। तकरीबन पिछली बार की तरह ही चालीस हज़ार वोटों से फिर एक बार जो है मीसा भारती चुनाव हार जाती हैं। यानी कि lalu prasad yadav के लिए, उनके परिवार के लिए PatliputraLokSabha क्षेत्र जो है एक बड़ी चुनौती। अगर उस क्षेत्र से ritlal yadav भी चुनावी मैदान में उतरते हैं तो, तो उनके लिए एक बड़ी चुनौती है, क्योंकि जो यादव विधानसभा में lalu prasad yadav की पार्टी आरजेडी को वोट करता है, वही यादव लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी को इसलिए वोट करता है क्योंकि उनके तरफ से रामकृपाल यादव उम्मीदवार बनाए गए हैं। और रामकृपाल यादव की छवि ऐसी है जिनके सामने अच्छे अच्छे बाहुबली तो छोड़ दीजिए, अच्छे अच्छे साफ सुथरी छवि के नेता भी नहीं टिक पाते हैं। तो ऐसे में सवाल है कि क्या ritlal yadav टिक पाएंगे, क्योंकि ritlal yadav rjd के पहली बार उम्मीदवार बने दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में दानापुर से दानापुर से उनको नवासी हज़ार आठ सौ पंचानवे वोट मिला। वही आशा सिन्हा को तिहत्तर हज़ार सात सौ इक्यानवे वोट मिले, जो भाजपा के उम्मीदवार थी, विधायक थी, कई वर्षों से विधायक है, लोगों में नाराजगी थी। अगर वहां से भाजपा अपना उम्मीदवार बदल देती तो शायद भाजपा जीत जाती, चूंकि दानापुर विधानसभा क्षेत्र जो है वो भारतीय जनता पार्टी का गढ़ है और लोगों में नाराजगी थी भाजपा वोटरों में, इसलिए वो वोट करने निकले नहीं, जैसा कि वहां के राजनीति को समझने वाले लोगों का मानना है। और यही कारण है कि ritlal yadav पंद्रह हजार नौ सौ चौरानवे वोट से जीत गए। लोगों का मानना है कि ritlal yadav के लिए विधानसभा चुनाव एक बड़ी चुनौती है। तो ऐसे में अगर लोकसभा का चुनाव में वो मैदान में उतरते हैं तो फिर ramkripal yadav के लिए लड़ाई जो है वो काफ़ी आसान हो सकती है, क्योंकि एक बार फिर से जो माहौल वीवीआईपी वर्सेस जीरो का बनता था, अब माहौल बाहुबली वर्सेस ramkripal yadav के बीच बनेगा, जिसका फायदा सीधे तौर पर ramkripal yadav और भारतीय जनता पार्टी को हो सकता है, ऐसा चुनावी गणित को समझने वाले, वहां की राजनीति को समझने वाले लोगों का मानना है। बहरहाल आपका क्या मानना है, आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।